तो भाई मारे गेला इस वक्त kumari selja जी खुद जुड़ गई हैं और बातचीत कराएंगे, धुआंधार प्रचार कर रही है ऐलनाबाद में प्रत्याशी के लिए पवन बेनीवाल खातर। लेकिन चुनाव प्रचार के साथ चल रहा है, इस चुनाव में लोगों का समर्थन किसा मिल रहा है, ये उन्हीं के जुबानी आपने सुनाओगे। शैलजा जी राम राम।
राम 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 राम।
शैलजा जी, चुनाव प्रचार न लेकर बात कराएंगे, किसा धुआंधार प्रचार आपका चल रहा है और लोगों का समर्थन किसा मिल रहा है आपने?
अब उपचुनाव है तो और चुनावों से थोड़ा अलग है, इसलिए सबका ध्यान एक ही चुनाव पर है। उपचुनाव में लोगों का बड़ा अच्छा समर्थन मिल रहा है, क्योंकि लोग देख रहे हैं कि ये उपचुनाव कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, और एक मौका मिल गया लोगों को नए सिरे से अपनी बात रखने का।
जी, इस उपचुनाव में आप जब गांव में पहुंचो हो, अलग अलग गांव हैं, ज्यादातर बड़े छोटे सब तरह के गांव हैं, इन गांव में आप पूछो तो लोग आपके सामने किस की समस्या रखे हैं जिन्हें लेकर काम होना चाहिए और अब तक होया नहीं है।
देखो, जो जैसे बड़े गांव है या एक बड़ा एरिया है, सेम का बहुत बड़ा एक मसला यहाँ पे है, समस्या बहुत सालों से भारतीय जनता पार्टी सरकार ने जो सुनने में आया है और हमारे प्रत्याशी ने बताया, क्योंकि पहले वो बीजेपी में थे, तो कि एक सौ अठारह करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट था और ये घूमते रहे फिरते रहे, प्रोजेक्ट अनाउंस हो गया, कहा कि पैसा आगे भेज भी दिया गया, लेकिन एक पैसा नहीं लगा। तो सेम नाले की एक समस्या है। इसके अलावा ये बड़ी बात है तो साथ में छोटी बातें भी हैं। ढाणियाँ हैं, जैसे गाँव की बात अलग, ढाणियाँ, बिजली की बहुत बड़ी समस्या, हर ढाणी में जहाँ जाएं बिजली की समस्या होती है। फिर हमारे युवा वर्ग को आप देखिए, आज के दिन युवा वर्ग बड़ा समझदार हो गया है और सब देखता है कि दुनिया में क्या है। आज युवा को चाहिए कि प्लेग्राउंड हो, फिजिकल फिटनेस के लिए भी, और आगे जैसे कहीं भर्ती है या कुछ और है उसकी तैयारी के लिए, और एक अच्छे ढंग से आप समझो अगर युवाओं की ऊर्जा लगे, खेल कूद में लगे, हमारे बच्चे Sports में आगे बढ़ रहे हैं, तो ये भी एक बहुत डिमांड सामने आती है। ऐलनाबाद जैसी जगह में जाएं तो कॉलेज की डिमांड है। एक आपको बहुत बात लगेगी कि जहां आप जाते हैं लड़कियां सामने आती हैं, महिलाएं सामने आती हैं, वो अपनी समस्याएं अलग से रखती हैं, ये भी एक बड़ी बात है।
अच्छा, आपने युवाओं की बात करी तो हम भी कुछ लगातार जैसे गांव में जवान बच्चे मिले हैं, बालक बूढ़े सब तरह के लोग मिले। एक बात और कहे हैं कि हमारा जो इलाका है ना, इस इलाके में नशे की भी एक बहुत बड़ी समस्या है। त्रिवेणी मैं इसको बोलता हूँ कई बार लोगों से बात करते टाइम पे, राजस्थान का, पंजाब का, हरियाणा का बॉर्डर लगता है और बॉर्डर के ऊपर इस डाल की समस्या देखने न मिले हैं। जो नशे की जो दिक्कत है ना, ये बालका ने युवाओं ने गलत में लेके जा रही है, इस पर आप क्या कहोगे?
ये एक बहुत बड़ी समस्या है, सबके लिए है। पंजाब ने काफ़ी हद तक इस पर काबू पाया है, लेकिन हरियाणा में हमें ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा कि सरकार इसके बारे में गंभीर भी हो। और जब बच्चे खुद आकर ये बात करते हैं कि जी नशा फैल रहा है, क्या हो रहा है इसके बारे में, तो दुख लगता है कि सरकार जहां समस्याएं हैं उन्हें नहीं देख रही है और उसके मूल कारण में नहीं जा रहे हैं। और हमारी पीढ़ी को ज़्यादा, युवा पीढ़ी को ज़्यादा चिंता है इस चीज़ की। तो ये जहां एक ओर हमारे युवाओं की जागरूकता दिखा रहा है, दूसरी ओर सरकार का फेलियर भी दिखा रहा है।
यूथ को जो है सही रास्ता दिखाना बहुत ज़रूरी है और युवा अगर सही रास्ते पर चलेगा तो भटकेगा नहीं। रोजगार एक बहुत बड़ा मसला रहा हरियाणा जैसे प्रदेश में, और इसमें अगर पहले की बात करें या आज की बात करें तो यह समस्या आज भी बन रही है। सरकार हालांकि कह रही है कि हम तो जो है ना बिना पर्ची के बिना खर्ची के रोजगार दे रहे हैं, ईमानदारी से रोजगार दे रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी ये चुनौती है, इससे निपटना बहुत जरूरी है। और अगर इससे नहीं निपटे तो आने वाले टाइम में जो है ना देश खातर प्रदेश खातर हालात जो बहुत खराब हो सकते हैं।
शमशेर जी, वो मैं दो करोड़ रोजगारों की तो क्या याद दिलाऊं आपको, दस लाख रोजगार की क्या याद दिलाऊं आपको, ये तो लोगों ने देखा है। लेकिन हमारे युवा के सामने बहुत बड़ा जो सामने मंजर नज़र आता है उनको, इतनी तैयारी कर कर के बच्चे इम्तिहान देते हैं, सारे पेपर लीक होते हैं। सरकार की गंभीरता कहाँ है? स्कैम पर स्कैम होते हैं नौकरियों के नाम पर, तो दिखाते हैं कभी एक पकड़ा है, कभी कहीं से पकड़ा है, कहीं से पकड़ा है। तो सरकार क्या इतना निकम्मापन है यहाँ पर हमारे सरकार में, प्रशासन में, कि कुछ उनको पता ही नहीं चल रहा है। उसके अलावा अब रिपोर्ट आती हैं, इंडिपेंडेंट एजेंसीज हैं, सी एम आई ए की रिपोर्ट आती है, वो सबका आकलन करते हैं सभी राज्यों का, और वो बता रहे हैं कि हरियाणा में सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी है। तो सरकार क्या कर रही है? सरकारी नौकरियां एक तरफ हैं, जो निजी क्षेत्र है वहाँ पर फिर जुमलेबाजी शुरू कर देते हैं। एक और तो उद्योग ख़त्म हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, उनको प्रोत्साहन नहीं मिल रहा है। पीछे हमने देखा एक युवा सा ही समझो, यंग था, और वो अपनी व्यथा सुना रहा था कि कैसे उसको जद्दोजहद करनी पड़ रही है अपनी फैक्ट्री के लिए, क्योंकि हर जगह उससे घूस मांगी जाती है। अब ऐसे लोग आपके कैमरे के सामने आइडेंटिफाई नहीं होना चाहते क्योंकि उन्हें डर है कि कल को और टारगेट किया जाएगा उन्हें, लेकिन ये अपनी समस्याएं बताते हैं। फिर रोज़गार के नाम पर आप देख लीजिए कैसे हमारे युवाओं को बरगलाया जाता है। चाहे डोमिसाइल की बात लें हम, चाहे हम आरक्षण की बात लें, कहने को पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देना चाहते हैं ये निजी क्षेत्र में, लेकिन फिर कह दिया कि नहीं आरक्षण हम करेंगे पचास हजार से कम की नौकरी में, अब कह दिया तीस हजार से कम की नौकरी में। तो ये क्या चाहते हैं? हमारे युवा को हमेशा भटकाते रहेंगे, बरगलाते रहेंगे, कभी रोजगार देंगे भी या केवल स्कैम और पेपर लीक देंगे?
रोजगार को लेकर आपने बात की, ऐलनाबाद हलके की जैसे मैं बात करूं तो इसमें कांग्रेस ने भी एक दो बार अपना प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला है और उसके साथ कांग्रेस की सरकार भी दस साल रही। लेकिन जब हम बात करा लोग आते हैं तो कहे कि महाराज जो इलाका है ना वो राजस्थान से सटा है, इस चक्कर में विकास यहाँ तक पहुंचता नहीं। वो किसी मुख्यमंत्री के क्षेत्र में सीमित हो जाए, किसी इलाके में सीमित हो जाए, या भी दिक्कत है लोगों का कि भाई चाहे वो कांग्रेस की सरकार रही हो, एन एल ओ की सरकार रही हो या फिर किसी और पार्टी की सरकार रही हो, बी जे पी के विकास पहुंचता नहीं, या क्या दिक्कत है?
आपने दोनों बातें कह दी इसमें कि मुख्यमंत्री का क्षेत्र, तो क्या ये मुख्यमंत्री और उप प्रधानमंत्री का क्षेत्र नहीं रहा? क्यों नहीं यहाँ पर विकास हुआ, जिसका खुद इन्होंने प्रतिनिधित्व किया है लोकदल ने, यहाँ पर क्यों नहीं विकास हुआ? ये इनको भी तो जवाब देना पड़ेगा ना, या केवल जात पात पे वोट मांगते रहेंगे हमेशा की तरह? विकास इन्होंने क्या कराया? कांग्रेस पार्टी के दस साल में मैं ये मैं कह सकती हूँ कि हमारी केंद्र सरकार, राज्य सरकार, पूरा पैसा नीचे तक जाता था और उस समय हमारी अर्थव्यवस्था अच्छी थी। हर गांव में हमने विकास का पैसा भेजा है, आप रिकॉर्ड निकाल कर देख लीजिए। उस समय कोई नहीं कह सकता था कि कोई गांव वंचित रहा है विकास के, जो हम आगे बढ़ रहे थे उसकी गति में कोई पीछे नहीं हुआ। पर ये दुख की बात है, हालांकि हमारा प्रतिनिधि यहाँ केवल एक बार जीता दो हज़ार पाँच में और उसके बाद नहीं जीते, पहले भी नहीं थे, उसके बावजूद कांग्रेस ने कार्य किया। पर जब सात साल से बी जे पी सरकार है, केंद्र में है, राज्य में है, इनको अपना जवाब देना पड़ेगा ना। आज ये तो नहीं है कि जो कैंडिडेट है वो ले जा ले जाकर पोल फेंकता रहे इधर उधर और लोगों को बरगलाए कि चलो हम बिजली दे देंगे। तो सात साल से आप बैठे क्या कर रहे थे? सात साल से क्यों नहीं काम किया और सरकार ने क्या काम किया? आज कैंडिडेट क्यों उठा उठा कर वहाँ पे पोल फेंक रहा है? सरकार क्या कर रही है? सात साल से सरकार ने क्या किया? माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय उप मुख्यमंत्री जी कभी आए हैं, कभी कोई काम करके गए हैं अनाउंसमेंट के अलावा?
अच्छा, कैंडिडेट ने लेकर बात कर लिया, आपकी पार्टी ने पवन बेनीवाल को चुना, एक और प्रत्याशी दावेदार थे भरत बेनीवाल, अब उनकी नाराजगी देखने मिली, ये वह नाराजगी कितनी दूर होगी? और एक बात और भी आव है कि कांग्रेस के सारे के सारे स्टार प्रचारक जो हैं इस वक्त चुनाव मैदान में, लेकिन मंत कितने हैं, तंत कितने हैं और प्रत्याशी के चयन लेकर जो नाराजगी हुई वह कितनी दूर होगी?
नहीं, प्रत्याशी को लेकर नाराज़गी इतनी नहीं थी। मैंने पहले भी कहा कि जो हमारे कई दावेदार थे, उनमें से जो पहले विधायक रह चुके, जिन जिनकी बात आप कर रहे हैं, निराशा हो सकती है, उससे ज़्यादा नाराज़गी नहीं, क्योंकि फिर हमने उनसे बातचीत की और वो खुद मैदान में आ गए, हमारे साथ प्रचार किया और उनके भाई हमारे साथ निरंतर प्रचार में हैं। और जहाँ तक कि हमारे स्टार प्रचारकों की बात है, सभी लोग आ रहे हैं, कार्य कर रहे हैं। और ये जो तन मन की आप बात कर रहे हैं, तन मन कोई अलग नहीं होता, पार्टी के लिए सभी लोग एकजुट होकर कार्य करते हैं, क्योंकि सबको मालूम है कि ये पार्टी की लड़ाई में सबको अपना योगदान देना पड़ता है और जनता जो है वो सब देख लेती है। तो हम ये समझें कि आज मैं ये समझूं कि भाई जो इस तरह की कोई बात होगी और लोग समझेंगे नहीं, ऐसा नहीं होता। सब पूरी निष्ठा से कार्य कर रहे हैं।
एक और बहुत बड़ा मसला जो इस वक्त ऐलनाबाद की राजनीति में छा रहा है और पूरे देश प्रदेश की राजनीति में आप समझ गए हो कि मैं जिसकी बात करना चाहूँ, किसान आंदोलन। किसान आंदोलन एक है। किसान आंदोलन की बात जब तक होगी, इस ऐलनाबाद उपचुनाव में किसानी से जुड़े लोग ज्यादा हैं, या जो बात है कितनी गंभीर आपने लग गए है। और एक बात और, अभय चौटाला ने यूं कह के इस्तीफा दिया कि भाई मैं जो है किसाना के साथ हूं, इसलिए मैं जब तक कृषि कानून उल्टे नहीं होंगे मैं अपना इस्तीफा दे देता हूं, ये बात उन्होंने बोली। अब वो फिर चुनाव लड़ रहे हैं और ये कह रहे हैं कि प्रतिनिधित्व तो उन्हें देना पड़ेगा विधानसभा में, लेकिन इसके साथ साथ आपकी पार्टी भी किसानों के साथ खड़ी बताओ है। तो ये जो चुनाव का रिजल्ट आओगा ना, इस रिजल्ट से यह बात तय होगी कि भी कौन किसान के साथ है और कौन किसान के साथ नहीं है, यह बात तय हो जाएगी इस उपचुनाव में।
देखो, किसान के साथ उपचुनाव का आ, मैं नहीं समझती, ये तो एक कड़ी होता है। उपचुनाव अलग कहानी है। अब आप जैसा कह रहे हैं अभय चौटाला जी, हालांकि अब वो शायद इस बात से इनकार कर रहे हैं कि उन्होंने ऐसा नहीं कहा, जो मीडिया के माध्यम से ही पता चल रही है। तो मैं तो कहती हूँ कि तीन कृषि कानूनों को भी भूल जाइए, आपने किसानी के मामले पर अगर इस्तीफा दिया तो फिर एकदम जो हमारा अविश्वास प्रस्ताव था उससे एकदम पहले क्यों दिया आपने? आपको वहाँ विपक्ष के साथ खड़ा होना चाहिए था, सरकार के खिलाफ खड़ा होना चाहिए था और सरकार को कटघरे में खड़ा करते आप। और हम तो कहते हैं अपने इलाके के भी आवाज़ कभी उठा लेते वहाँ विधानसभा में। अगर किसी को कोई चुनकर भेजता है कोई इलाका, तो उनकी ये उम्मीद होती है कि विधानसभा में उनके लिए लड़ाई लड़ी जाए। और अगर जो बड़ा मुद्दा भी है, जैसा आपने कहा आज के दिन बहुत बड़ा मुद्दा है किसानी का, उसकी उस मुद्दे की आवाज़ भी वहाँ उठनी चाहिए थी, लेकिन मुद्दा <laughs> उठाने से पहले इस्तीफा देकर आ गए। और ये तो सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी और लोक दल का आपस में मिला जुला इनका साथ रहा है, पहले भी रहा है, और अब उनको मौका मिल गया जजपा को, इनको मिला होता इनको मिला नहीं तो इन्होंने भी वही करना था। अब कोई प्रत्यक्ष रूप से करता है, कोई अप्रत्यक्ष रूप से करता है, तो साथ तो ये बी जे पी का ही दे रहे हैं ना। तो अब किसानी कहाँ रह गई? ये तो अपनी स्वयं की राजनीति यहाँ पर भुनाई जा रही है, ना कि इलाके की, ना कि किसानी की।
दावेदार बीजेपी ने भी मैदान में उतार रखे हैं, हम उनकी बात भी कराएंगे। गोविंद कांडा की बात करना भी जरूरी हो जाए क्योंकि मुकाबला में तीन प्रत्याशी हैं। गोविंद कांडा बीजेपी के प्रत्याशी हैं, यूँ कह रहे हैं कि सरकार में भागीदारी होगी तो विकास होगा, आप बने विधानसभा पहुंचाओ। सरकार भी यूं कह रही है, गठबंधन सरकार भी कह रही है कि भाई क्षेत्र का विकास कराना है तो भागीदारी होनी बहुत जरूरी है, इसलिए मन्ना जिताओ।
देखिए, इनके जो भाई हैं उनकी भी अब भागीदारी किस प्रकार की है, क्या है, कुछ मालूम नहीं। मुझे तो लगता है कि हर तरह से सिरसा के लोगों के साथ खिलवाड़ होता है। पहले भी आपने देखा गोविंद कांडा जी वहाँ से चुनाव लड़े थे अपनी पार्टी से, कोई अलग ही पार्टी इनकी भा, भाइयों की, एक उनके प्रतिनिधि अभी भी हैं, तो अब वो पार्टी छोड़कर इसमें आए, क्या हुआ, क्या गेम चल रही है उधर। जो रंजीत सिंह जी वहाँ पर हैं, मंत्री पद उन्होंने ले रखा है, तो यहाँ कितना फ़ायदा हुआ है ज़िले में, ये तो दुनिया देख रही है कि सिरसा में कितना फ़ायदा हुआ या आपके रानिया में कितना फ़ायदा हुआ या अब यहाँ पर क्या निहाल करेंगे, ये भी सब जानते हैं कि मुड़ के कभी देखा है वहाँ वहाँ के विकास के लिए कभी कोई कार्य किया है, कि सरकार को कभी लेकर आए हैं, उनसे कोई पैसा दिलवाया, कुछ किया तो हो जो लोगों के सामने आप रख रख सकें अपना रिपोर्ट कार्ड कि हमने ये कार्य करवाया। जब किया नहीं तो अब चुनाव के समय में इस तरह की बातें करना, जैसा मैंने कहा, बरगलाने की बातें ज़्यादा होती हैं। ज़मीन पर सात साल में ना सरकार ने काम किया और ना इनके प्रतिनिधि ने काम किया, ना अब जो सरकार में हैं उन्होंने कोई कार्य करके दिखाया। सिरसा की तो हमेशा अपेक्षा ही होती है।
आखिरी सवाल कराएंगे आपने, दो तारीख ने रिजल्ट आवेगा, सब बाट देखेंगे, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, इनेलो हो, सबका इंतजार है। आपकी नज़र में दो ने जो रिजल्ट आओगा, जो परिणाम सामने आओगे, उसमें क्या लग गया आपने?
कांग्रेस जीतेगी, परिणाम इसमें क्या आना है?
कितने अंतर से जीतेगी?
अंतर तो देखो जो भी होगा, जैसे भी तिकोनीय मुकाबला है, लेकिन कांग्रेस जीतेगी इसमें।
मुकाबला किसके साथ मानो आप कांग्रेस का?
तिकोनीय में देखो बाकी दो में होता है कि कौन किधर होगा, लेकिन जीत तो कांग्रेस की होगी।
चलिए, बहुत धन्यवाद शैलजा जी आपका, आपने हमारे सारे सवालों का जवाब दिया, बेबाकी से जवाब दिया और आप लगातार धुआंधार प्रचार कर रहे हो, प्रचार करते रहो, लोगों की समस्या सुनते रहो, उसके बाद जब आपने मौका मिला तो लोगों की समस्या ने दूर करने की कोशिश भी करो। बहुत धन्यवाद। तो kumari selja जी तो बात कर रहे थे हम, ऐलनाबाद विधानसभा में धुआंधार प्रचार कर रही हैं और यूं कहना है कि जो लोगों की समस्या है वह दूर कराएंगे और हमारा प्रत्याशी दो तारीख रिजल्ट आओगा तो पक्का जीतेगा। फिलहाल मेरे लिए इतना ही, आप देखते रहो हमारा खास प्रोग्राम लठ गाड़ के। देखो सब कुछ।